गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं lesson-5। Lesson-5 के पार्ट वन, पार्ट टू हमने देख लिया था, जिसमें पार्ट वन और पार्ट टू में इन दोनों पार्ट में हमने इस पूरे लेसन को कवर कर लिया है। और आज हम लोग मुख्य रूप से देखने वाले हैं कि रीडिंग कंप्रीहेंशन के बारे में, राइट। तो सबसे पहले आपको कॉपी में क्या करना है, जहां आप वर्ड मीनिंग लिखे होंगे वहां पे ये सभी वर्ड मीनिंग को आपको क्या कर लेना है, लिख लेना है, राइट। और लिखने के बाद उसको याद करना है, राइट। अब यहाँ पे देखिए रीडिंग कंप्रीहेंशन में मैं यहाँ पे आपको ये सबसे पहला जो है यहाँ पे हमें क्या करना है, ट्रू और फॉल्स में बताना है, है ना, कि कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा स्टेटमेंट गलत है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस, अ, ट्रू और फॉल्स के इस स्टेटमेंट को, राइट। तो यहाँ पे देखो मैं बताते जा रहा हूँ। सबसे पहले लिखा हुआ है अब मेरा यहाँ पे कि Alice did not eat the cake. क्या Alice ने केक को नहीं खाया? ये स्टेटमेंट गलत है, खाया था उसने, तो ये क्या होगा, ये रॉन्ग होगा, ठीक है। दूसरा, when Alice ate the cake she grew taller. जब Alice ने केक को खाया तो वो क्या वो लंबी होती चली गई? बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है, है ना, इसको सही करना, ठीक है। दूसरा और तीसरा में the door of, the door of the room was too small for Alice to get out. जो दरवाज़ा था वो काफ़ी छोटा था Alice के लिए, बिल्कुल बहुत ही छोटा था, ये भी सही बात है। तीसरा भी करेक्ट है, ट्रू है। चौथा, Alice talked to the white rabbit and he helped her. Alice talked to the white rabbit and helped her, right. तो यहाँ पे बोल रहा है कि Alice ने बात किया to white rabbit and helped her. Alice क्या उस जो खरगोश से बात करी और अपना मदद मांगी, तो बातचीत तो हुआ ही नहीं था, अभी प्लीज़ सर ही बोली थी तब तक वो भग गे-, भग गया था, नहीं। तो ये स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है, राइट। तो अब यहाँ पे पांचवा नंबर स्टेटमेंट देखते हैं कि there was a pool in, in the hall, right. तो क्या उस हॉल में पूल था? ऐसा बोल रहा है कि उस हॉल में क्या पूल था क्या? नहीं, बिल्कुल पूल तो था ही नहीं वहाँ पे, वो तो रोई तब जाके वो उस तरह से बन गया था, राइट। अब चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे लिखा हुआ है कि the white rabbit was going to give the fan and glove to Alice. जो कह रहा है कि जो सफ़ेद, अ, अ, रैबिट था, खरगोश था, वो जा कर के, जाकर मतलब, अ, Alice के पास जाकर उसको पंखा और हाथ का जो ग्लव्स था, है ना, हाथ का जो ग्लव्स था उसको दिया। बिल्कुल नहीं, वो तो डर के मारे ये दोनों छूट गए थे उससे। तो ये भी क्या है, ये स्टेटमेंट सिक्स वाला स्टेटमेंट भी गलत है। Seven number statement, rabbit was dressed up to go somewhere.
जो रैबिट था वो पूरी तरह से ड्रेस पहने हुए था कहीं जाने के लिए, बिल्कुल सही बात है। ये स्टेटमेंट क्या है, सही है, ट्रू है, ठीक है। तो ये था आपका क्या, ये ट्रू फॉल्स था जिसको हमने काफ़ी अच्छे से कवर किया। अब सेकंड सेकंड में देखते हैं, लिखा हुआ है write the name of all the those who are swimming in the pool of tears. यहाँ पे बोल रहा है कि आप मुझे आ, उन सभी का नाम बताइए जो जो आ, उस स्विमिंग जो जब वो रोई थी तो जो बन गया था पूल, उसमें कौन-कौन तैर रहे थे, है ना। तो इन सब का आपको क्या करना है, नाम बता देना है। तो बहुत ही इजी है, वो सब का नाम आप काफ़ी अच्छे से बता सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे कुछ नाम आपको बता दे रहा हूँ। जैसे क्या था, जैसे नाम था एक एल, Alice तो खुद थी, ठीक है, Alice था। और क्या था, माउस था, M O U S E, M O U, wait, पहला तो Alice था, Alice, फिर क्या था, mouse, M O U S E, ये जो जगह है ना इस जगह पे लिखना है माउस। फिर और क्या था, अ डोडो था, अ डोडो। और क्या था, अ डक था, अ डक। और क्या था, an eaglet, E A G L E T, और क्या था, ईगलेट। तो देखो ये छः नाम हैं, है ना, कितने, Alice, mouse, a dodo, a duck and eaglet, है ना। ये पांच नाम है, ये पांच नाम को आपको लिखना है, ठीक है। Alice, चूहा, डोडो, बतख और गरुड़, ठीक है, ये सब थे वहाँ पे, है ना, तैर रहे थे उसमें, ठीक है। अब चलिए अब आगे क्वेश्चन नंबर थ्री में देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहा गया है, लिखा है, क्या लिखा है कि कंप्लीट, क्या लिखा हुआ है, complete the table to tell what Alice could do, what Alice could do in Wonderland and what she could not. आप मुझे बोल रहा है कि ये टेबल जो है इसको कंप्लीट करके आप मुझे बताओ, complete the table to tell what Alice could do in Wonderland and what she could not, select the phrases from the list given below. ये जो आ, दिया हुआ है यहाँ पे लिस्ट, इसमें आपको क्या करना है, बताना है, है ना। Complete the table to tell what the Alice could do in the Wonderland. उस वंडरलैंड में उस जगह पे Alice क्या क्या की, वो सभी चीज़ों को हमें आपको बताना है, ठीक है। तो Alice ने आश्चर्यजनक दुनिया में क्या किया, क्या नहीं किया, है ना, पूरा उसका एक ये जो सारणी है, है ना, इसमें हमें बताना है, है ना। तो देखो ईट केक, केक खाई थी और क्या हुआ था, और।
क्या नहीं किया था, गेट थ्रू the door, वो गेट से बाहर नहीं आ पाई थी, राइट। तो इसी तरह से और भी कुछ कुछ स्टेटमेंट है जिसको लिखना है, जो कि यहाँ पे नीचे बॉक्स में दे रखा है ये सब, ठीक है। तो देखो मैं बता देता हूँ यहाँ पे कि कुड मतलब, मतलब जो वो की है ना, जो वो खा सकी है ना, और could not मतलब जो वो नहीं कर सकी, ठीक है। तो यहाँ देखो अनलॉक the door है ना, क्या वो दरवाज़ा खोल सकी, ऐसा बोल रहा है कि अनलॉक the door, तो एंड में तो दरवाज़ा खुला है ना, तो किसमें आएगा, अनलॉक the door इसमें आएगा, इस वाले में, ठीक है। अब आगे देखो और क्या दे रखा है यहाँ पे, और दिया है यहाँ पे look, look through the door outside, तो बिल्कुल ल-, ये, ये इसी में आएगा, ये किसमें आएगा, ये भी कुड वाले में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो लाई ऑन the floor, ये कहाँ रूम के अंदर में हुआ था है ना, तो इसी में आएगा। आगे टच the ceiling, और वो रूम में ही वो जैसे ही केक खाई थी तो वो सेलिंग में टच कर रही थी, तो इसी में है ना, ठीक है, ये हो गया। और swimming in pool of tears, तो किसमें आएगा, इस, इसी में आएगा। आपको बस बढ़ा, ये जो दिया हुआ है इसमें बढ़ा, बढ़ाते हुए लिखते चले जाना है, है ना। और आगे लिखा हुआ है कि get out through the door, है ना, तो ये get out through the door इसमें आएगा, ठीक है। Get out through the door किसमें, इसमें आएगा, ठीक है, याद रखना मैं जो बोल रहा हूँ इसमें, ठीक है। आगे लिखा है ग्रो टॉल, क्या ग्रो टॉल किसमें, could grow toll, है ना। आगे गेट स्मॉलर, है ना, तो गेट स्मॉलर भी किसमें आएगा, इसी में आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जिसको मैं बोला कि केवल ये जो मैं, मैं एक मैं बता दे रहा हूँ रेड कलर में कि कौन, ये जो है यहाँ पे, ये, ये जो है बस यहाँ पे आएगा, बाकी सभी के सभी इन सब में आएंगे, है ना। तो लाइन बाय लाइन आपको इसमें लिख देना है, ठीक है। तो अगर स्पेस कम पड़ेगा तो ऐसे ऐसे बना लेना है आपको, ठीक है, ऐसे नीचे नीचे में बना लेना है, ठीक है। और ऐसे बना करके फिर लिखना है इसमें, है ना, वहीं पे वो नहीं करना है ज़्यादा, ठीक है। तो अब देखते हैं हम लोग इसका वोकेबुलरी पोर्शन, राइट राइट, ठीक है। तो फोर में देखते हैं कि क्या है लिखा हुआ है यहाँ पे, find the word from the box that can complete the sentence correctly. ये जो बॉक्स में ये जो स-, दिया हुआ है वर्ड, ये सब वर्ड को क्या करना है यहाँ पे फिल करना है, है ना, फिल करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे, क्या लिखा हुआ है कि मोन्टू, क्या लिखा हुआ है, Montu was naughty when he was a boy. जब मोन्टू नटखट मोटू मोन्टू नटखट था। When he was a boy, जब वो एक छोटा सा लड़का था तब वो क्या था, नटखट था। He is a smart and he is he is a he is a smart and grow up man now. क्या होगा, ग्रो अप। अब वो इतना बड़ा हो गया है कि अब क्या बन गया है, क्या बन गया है, ग्रो अप। यहाँ पे smart and grow up person now, person है ना, अब पर्सन बन गया यानी आदमी बन गया। तो यहाँ पे क्या आएगा, ग्रो अप आएगा। ये वाला चीज़, ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। ये पहला हो गया, ठीक। अब चलिए दूसरा में लिखा हुआ कि Meenu was very sad to find her drinking sorry drawing book. Meenu was very sad to find her find her drawing book. Meenu नाम की एक लड़की है जो बहुत ही उदास है, वेरी सैड लिखा है ना, बहुत ही उदास थी। क्यों उदास थी? क्योंकि वो अपना ड्राइंग बुक क्या कर रही थी, खोज रही थी, शायद गुम गया होगा, right. Drawing book dash when she came home, है ना। तो देखो कौन सा होगा इसमें। मीनू जो था वो बहुत ही ज़्यादा क्या थी, उदास थी। To find her drawing book torn up, क्या होगा, T O R N, torn up, ठीक है, फट गया था, है ना। When she came home, उसने वो जब घर पे आई तो वो देखी कि उसका बुक फटा हुआ है, है ना, तो बहुत ही ज़्यादा क्या थी, उदास थी, ठीक है। अब सी में देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, I always, क्या लिखा हुआ है, I always क्या, wake up at five in the morning. देखो वेकअप यहाँ पे है ना, वेकअप, ठीक है। देखो यहाँ पे वेकअप, ये जो वेकअप है ये यहाँ पे आएगा सी में, ठीक है। अब चलो डी में आते हैं। लिखा हुआ है Ahmad mother was happy because he, जो अहमद की माँ है वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, हैप्पी है, because he, because क्योंकि वह डैश ऑल द मिल्क, क्या ड्रिंक अप, है ना, जितना भी दूध था सबको क्या हो गया था, पी गया था, drink up all the milk. तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे ये वाला आएगा, ठीक है, ड्रिंक अप, ठीक है, याद रखना। अब देखो यहाँ पे I was very hungry, मैं बहुत ही ज़्यादा भूखा हूँ, एंड और कौन बच गया, and dash all the biscuit in kitchen and ate up, and ate up, वो एट अप मानी कि जितना भी बिस्किट था, all the biscuit in the kitchen, ठीक है। I was very hungry, मैं बहुत भूखा था, है ना, मैं बहुत भूखा था। एंड I ate up, मैंने सारी बिस्किट खा ली, है ना, खा ली। All the biscuit in kitchen, जो किचन में सारी बिस्किट थी उसको मैंने खा ली, ठीक है। तो ये था वोकैबुलरी पोर्शन, ये काफ़ी अच्छे से हम लोगों ने क्लियर कर लिया। तो यहीं तक आपको क्या करना है, कंप्लीट पूरी तरह से बना करके कॉपी आपको भेजना है, क्योंकि इसके बाद लेसन सिक्स स्टार्ट हो जाएगा, राइट। तो आ, मैं आप लोग को होमवर्क देता हूँ कि जो भी इससे जितना भी हमने इसके रीडिंग कंप्रीहेंशन को देखा, इसके सभी पोर्शन को आपको कंप्लीट करके आपको कॉपी बना करके हमें भेजना है, ताकि मैं रिमार्क दे सकूँ और मार्क्स दे सकूँ, ठीक है, ताकि हर एक बच्चे का एक मार्क्स मिलना बहुत बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नए एनर्जी और एक नए लेसन के साथ में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने माता-पिता का भी ख्याल रखें। Thank you.